चलिए सर, इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे। काफी स्टूडेंट को टेंशन हो रही है कि सर कैसे खत्म होगा, बहुत सारा सिलेबस लग रहा है हमें। डेफिनेटली खत्म होगा और समय पे ही खत्म होगा। सिलेबस ज़्यादा तो है लेकिन उसके लिए प्रोविज़न है ना, बारह तारीख से रेगुलर क्लासेस होंगी आपकी, बारह या तेरह तारीख से रेगुलर क्लासेस हो जाएगी, तो ये प्रोविज़न है जिससे कि खत्म होगा। बाकी सबसे बड़ा चैप्टर सैलरी था जो कि हम कर चुके हैं। अब बाकी house property दो से तीन दिन, ऐसे छोटे छोटे चैप्टर्स हैं। चलिए सर, हम बात करते हैं, अब प्रॉपर फॉर्मेट बना लेते हैं। सबसे ऊपर लिखना है computation, computation of house property income, HP income लिख देता हूं, और फोर जैसे मान लो मिस्टर एक्स, और नीचे आपको लिखना है assessment year, previous year, whatever name आप लिखना चाहते हो, नीचे हम वो लिख देंगे, मैं बता ही देता हूं। नीचे फॉर असेसमेंट ईयर, जिसको ए वाई लिख सकते हो, जैसे मैंने मान लिया दो हज़ार बाईस और तेईस। सर कुछ पार्ट जो मैं लिखने वाला हूं ये वर्किंग नोट में भी जा सकता है, नॉर्मल भी हो सकता है। सर पार्ट क्या है, सबसे पहले हम लिखते हैं एमवी, एमवी को कंपेयर करते हैं एफआर से, इन दोनों में से जो हायर निकल के आता है, यानी हमने पहले एमवी लिख लिया और ये रफली भी कर सकते हो, इन दोनों में से जो हायर निकल के आया इसका मैंने अपनी मर्जी से एक नाम दे दिया कंपेयर करने के लिए एफ आर नंबर वन। अब आप कंपेयर करोगे एफ आर नंबर वन और एस आर से, इन दोनों में से देखा जाएगा लोअर, जो इनके कंपैरिजन में लोअर निकल के आएगा उसको बोलेंगे एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट।
जो इनमें से निकल के आएगा। एक्सपेक्टेड रेंट के बाद आपका इसको जिसको मैंने बोला था सर हम बोलेंगे ई आर। अब कंपेयर स्टार्ट करेंगे हम एक्चुअल रेंट से। Actual rent receive and receivable यानी A receive and receivable, actual rent receive A triple R. Sir सवाल आता है कि इन दोनों में से क्या लोगे? सर इन दोनों में से अभी फिलहाल के लिए सिखाया जा रहा है आपको, जैसे जैसे सवाल बढ़ेगा तो यहाँ पे एक पॉइंट एक्टिव हो जाता है हमारा, पॉइंट एक्टिवेट एक्टिव हो जाता है हमारा। अगर रियलिटी में वो किराया कम ले रहा हो या रियलिटी में वेकेंट रहा हो, कुछ ऐसा सिचुएशन आ जाए। रूल नंबर फोर, तो यहाँ पे rule number four income tax का एक एक्टिवेट होता है, तो वो हम बाद में देखेंगे। अभी फिलहाल के लिए हायर, जो हायर होगा उसको बोलेंगे हम जीएवी। अब आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है सर, ये वाले सारे पोर्शन जो मैंने यहाँ किए हैं आप या तो ये यहाँ कर लीजिए या फिर इसको कहीं भी आप वर्किंग नोट में बाहर कर सकते हैं और जीएबी से क्वेश्चन को स्टार्ट करिए। समझ रहे हैं बात? या तो आप यहाँ पे कर लीजिए या कहीं वर्किंग नोट में करिए और क्वेश्चन स्टार्ट करो जीएबी से, आपकी इच्छा है। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन क्या करूँगा, जीएबी से भी स्टार्ट कर दूंगा कई बार, और कई बार इस तरीके से भी कर दूंगा, ठीक है। चलिए सर, जीएबी के बाद हमारा ओरिजिनल मेन काम स्टार्ट हो जाता है। ये आ गया जीएबी, और जीएबी में से माइनस कर देते हैं एमटी। एमटी क्या होता है? म्युनिसिपल टैक्स। आज सारे प्रोविजन हम देखेंगे। इसके बाद हमारा क्या आता है, एनएवी, लास्ट क्लास में भी हालांकि बताया था। इसमें से माइनस हो जाता है ट्वेंटी फोर ए जो कि है थर्टी परसेंट। फिर माइनस होता है हमारा ट्वेंटी फोर बी जो कि है हमारा इंटरेस्ट का, इस पे कोई परसेंटेज नहीं है, ये कैलकुलेशन सीखेंगे हम। ये हमारा जो एनएवी आया इसमें से ये दोनों चीजें माइनस करने के बाद जो इनकम निकल के आएगा, ये निकल के आएगा, ये होगा income from house property, ये होगा income from house property, income from house property. पहले बताइए कोई दिक्कत यहां तक हर बच्चों को क्लियर है? ये लास्ट क्लास वाला ही एग्जाम्पल है, लास्ट क्लास वाला ही है। How many chapter have covered till now? सिर्फ हमने एक बेसिक, एक हमने रेजिडेंशियल स्टेटस, सैलरी कवर कर लिया। ये फोर चैप्टर चल रहा है कह सकते हो आप। डिडक्शन साथ के साथ चल रहा है, इसके अंदर डिडक्शन पूरा नहीं हुआ, वो चैप्टर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से करेंगे हम।
यहाँ तक क्लियर है? लास्ट क्लास जिन बच्चों ने देख लिया होगा उनको एकदम से क्लियर होगा, सर ये तो वही बातें हैं। अब इस पे एक छोटा सा सवाल ले लेते हैं, ठीक है। सवाल में हम सिर्फ जीएबी तक सीखेंगे, फिर हम म्युनिसिपल टैक्स के कॉन्सेप्ट को डिटेल में डिस्कशन करेंगे, फिर म्युनिसिपल टैक्स के बाद फिर धीरे-धीरे हर एक सेक्शन को पढ़ते जाएँगे और आगे बढ़ते जाएँगे। पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं क्या, जीएवी तक। चलिए आपके सामने एक सवाल है, इस सवाल को करते हैं। ये आपकी किताब का ही सवाल है, 5.1 आपकी किताब का। सर कौन सी किताब है? गिरीश आहूजा। इसमें छह सवाल हैं और छह के छह सवाल करूँगा। होपफुली आपको डिजिट दिख रहा होगा, क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ डिजिट क्लियर है, सब कुछ अच्छे से नजर आ रहा है, ठीक है ना। तो छह सवाल है, छह सवाल के छह सवाल में पूछा गया है आपका, आप बताइए six house Delhi detail are as under. आपको कंप्यूट करना है ग्रॉस एनुअल वैल्यू, यानी हर किसी के लिए जीएबी बताना है। तो सर ऐसे सवाल को मैं एक बार में ही निपटाना पसंद करूँगा। छह सवाल पूछा है, छह लाइन खींच ड्रॉ कर लेंगे और एक बार में आंसर कैसे आएगा मैं बता देता हूँ। वैसे अलग-अलग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं जल्दी से जल्दी इस बेसिक कॉन्सेप्ट को सिर्फ बताना चाहता हूँ कितने होंगे। आप सभी के पास हालाँकि किताब है, तो जिनके पास किताब है, जिनके पास फोटोकॉपी है, व्हाटएवर नेम कॉल करो, वो वहाँ से देख सकते हैं। छह सवाल, तो छह लाइन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। सर आपके पास house number one, H number two, H three, H four, H five, H six, छह घर हैं, छह के छह, ये लास्ट में ऐसे ही कर हो गया एक्स्ट्रा। मैं एक का निकालूँगा, तीन का मैं निकालूँगा, तीन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। कहता है सर म्युनिसिपल वैल्यू दे रहे हैं, फेयर रेंट दे रहे हैं, स्टैंडर्ड रेंट दे रहे हैं, एक्चुअल रेंट दे रहे हैं, जीएबी बताइए। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, municipal value. Sir municipal value कितना है, दो लाख। इसको कंपेयर करते हैं किससे, फेयर रेंट से। तो सर फेयर रेंट कितने दे रखे हैं, दो चालीस।
इसके बाद मैंने बताया हम एक लिख लेते हैं F R number one comparison के लिए, और बाद में ये हटा दूँगा मैं। तो क्या आएगा हायर वाला part, that is through two forty higher, है ना। अब सर इसको कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड रेंट से। तो पहले केस में स्टैंडर्ड रेंट कहता है कि सरकार के पास कोई केस नहीं गया, तो स्टैंडर्ड रेंट क्या हो गया, नॉट एप्लीकेबल। स्टैंडर्ड रेंट के बाद हमारा इन दोनों में से क्या लिया जाएगा, हायर। तो सर नॉट एप्लीकेबल, कभी जीरो मत कर देना आप, जीरो गलत शब्द है। जीरो का मतलब कोर्ट ने बोल दिया रेंट ना लिया जाए। नॉट एप्लीकेबल का मतलब सरकार कोर्ट के पास का कोई फैसला आया नहीं है, उसके पास गया नहीं, तो नॉट एप्लीकेबल लिखना है। सर इन दोनों में से हायर जो आएगा उसको नाम दिया मैंने ई आर, ई आर आ जाएगा हमारा टू फोर्टी, ई आर क्या आ गया। अब इसको कंपेयर कर लेंगे एक्चुअल रेंट रिसीव या रिसीवेबल, जरूरी नहीं है पैसा मिला हो, ना मिला हो तो उससे भी कंपेयर कर लेंगे सर। सर जो कि हमें पहले वाले सवाल के अंदर देखिए क्या गिवन है, पहले वाले सवाल में आप चेक करिए क्या गिवन है। तो सर पहले वाले सवाल में गिवन है 180, तो सर इसके अंदर क्या लेंगे हम, हायर। मैंने बताया था सर इसमें लेना है हमें हायर, जो ज्यादा होगा, और जो ज्यादा होगा उसको देंगे। अच्छा हाँ सॉरी, इसमें लोअर है, लोअर लोअर, यहाँ लोअर है, जीरो नहीं है ना, मैंने कहा ना लोअर, तो सर यहाँ नॉट एप्लीकेबल है तो यही अमाउंट आ जाएगा। ये आ जाएगा जी ए बी। जी ए बी देखा जाए तो हर किसी का कुछ ऐसे ही रहेगा, हर किसी का यहीं से निकाल देंगे जी ए बी। चलिए सर, तो आंसर 240, एक का और कर लिया जाए दूसरे का। सर क्या है 240 और क्या है हमारा 3 लाख, इन दोनों में से हायर 3 लाख, एक जीरो कम लगा कोई बात नहीं, लगा देते हैं। इसके बाद फिर क्या लेंगे स्टैंडर्ड रेंट, सर इन दोनों में से लोअर 240। अब किससे कंपैरिजन चलेगा तो बताइए क्या आएगा 360। ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कि एक आपको ओवरऑल आपको पता चल जाए, इसमें दो में कोई डाउट। सर एमवी और एफआर में हायर और जो एमवी एफआर में ठीक है। चलिए सर फोर्थ का आंसर भी बता दिया बच्चों ने, थर्ड का भी बता दिया, ईआर वाला है सर, ठीक है। चलिए थर्ड का भी देख लेते हैं। 360 और 4 लाख, हायर क्या है इसके बाद फाइव लाख क्या लेंगे, लोअर चार लाख, और आपने खुद बोल दिया मैं कमाता हूं चार अस्सी, तो आपका जवाब होगा चार अस्सी। चलिए सर अगले पे, ये था तीसरा, चौथे पे आ जाते हैं। चार बीस और ये चार बीस, तो इसमें क्या करें, सेम ही आ जाएगा, हायर लोअर में कोई दिक्कत नहीं है। चार बीस आ गया एफ आर वन। यहाँ देखिए इसके सारे चीजें मैंने लिखा हुआ है, अगर आपको समझ में ना आ रहा हो तो इसके सामने है, मैं लाइन भी खींच दूं क्या, ये समझ में आ रहा है? आ रहा है। चलिए अब इसके बाद चौथे पॉइंट के बाद आएगा हमारा तीन लाख, सर आएगा lower that is three lakh, sir इसके अंदर एक्चुअल रेंट थ्री सिक्सटी। तो आपको देखो सवाल में अपेरेंटली इतने क्वेश्चन हमने देखे ना यहाँ पे, ये चार पांच, तो आपको देख के ही अंदाजा लग जाएगा सर इसके अंदर। तो ये हम कॉलम के अंदर जो मैं बोल रहा था ना कि यहाँ करोगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बन सकता है, दैट्स वाई ये कहीं वर्किंग नोट में कर दो आप, जीएबी से स्टार्ट करो तो साफ सुथरा सवाल रहेगा थोड़ा सा, मैं इसलिए कह रहा था बस, बाकी आप जहां भी करिए सवाल ठीक माना जाएगा आपका। चलिए सर पांच नंबर फोर एट्टी, पांच लाख, पांच लाख हायर आ जाएगा, नॉट एप्लीकेबल, तो सर ये पांच लाख ही रहेगा। और आप बोल रहे सर हम तो पांच चालीस लेते हैं, तो मैंने बोला ठीक है सर आप अपना पांच चालीस दे दो। अब एक चीज नोटिस करिए, कई बार यहां पे लिया गया दो चालीस, यहां पे लिया गया तीन साठ, तो हायर वाला कॉन्सेप्ट रह रहा है। फोर फिफ्टी, पांच लाख, हायर क्या आ गया, अब इसमें लेंगे चार अस्सी, अब क्या लेना चाहिए, चार अस्सी लोअर, और एक्चुअल रेंट कितना बोल रहा है, तो आंसर क्या आएगा चार अस्सी। पहला सवाल आपकी किताब के अंदर भी है, और जिसके पास किताब नहीं है चिंता ही नहीं है, सामने डिस्प्ले तो आपके पास हो रहा है, ठीक है। किसी को दिक्कत, परेशानी, समस्या है किसी को? ऑल डन। किसी को कोई प्रॉब्लम इस क्वेश्चन में बताइए? नहीं, अगले कॉन्सेप्ट पे चलें। यानी मैंने कहा कि मैं पहले आपको जीएबी तक थोड़ा सा पक्का कर दूं, इसके अंदर मैं स्टार भी बना देता हूं, ऑल्दो कुछ बच्चे बोलेंगे जो मैंने बोला रूल नंबर फोर, जैसे जैसे सिचुएशन आएगा वैसे वैसे करेंगे, पहले करा के मैं चैप्टर का इंटरेस्ट खत्म नहीं करना चाहता, बाद में आ जाएगा कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सर इसके बाद हम सवाल सीखेंगे सर ये म्युनिसिपल टैक्स कैसे, ठीक है। तो म्युनिसिपल टैक्स एक होता है म्युनिसिपल वैल्यू, एक होता है म्युनिसिपल टैक्स, ध्यान दीजिएगा।
सर म्युनिसिपल टैक्स आपसे लिया जाता है हमेशा। म्युनिसिपल टैक्स इसलिए लिया जाता है क्योंकि म्युनिसिपैलिटी डिपार्टमेंट जिसे एमसीडी बोलते हैं आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। आपने तो घर बना लिया, अब घर बनाने के बाद आपके लिए जो वहां के नाली की फैसिलिटी है, वहां पे पानी की फैसिलिटी है, वहां के लाइटिंग की फैसिलिटी है, जो वहां पे कूड़े वाला डेली आता है, ये सारा आपसे पैसे थोड़ी लेता है। अगर कूड़े वाला आ रहा हो या नाली आ रहा हो तो आपसे पैसे नहीं लिया जाता इनका। आपके लिए क्या है सर, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इसके बदले में सरकार आपसे लेता है म्युनिसिपल टैक्स। अब कुछ बच्चे कह सकते हैं, कुछ लोग कह सकते हैं हमसे तो नहीं लेता। जो फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है उनसे हाउस टैक्स के नाम पे वसूला जाता है। जहां फ्री होल्ड प्रॉपर्टी नहीं है तो पानी के वाटर बिल, दिल्ली की मैं बात कर रहा हूं, दिल्ली में तो वाटर बिल जिस, जिस महीने आपका या जिस टाइम पे आपके साफ सफाई हो रही होगी नाली वगैरह, अगले महीने का बिल उठा के देखना, उसके अंदर सीवर चार्ज या हाउस टैक्स के नाम से अलग से वो जोड़ के दे देंगे आपको। ठीक है, तो सर ये म्युनिसिपल टैक्स आपसे लिया जाता है। तो आप बोलोगे सर म्युनिसिपल टैक्स अगर हमसे लिया गया, हम रेंट भी पेड करें, रेंट आया ठीक है 5 लाख रुपए रेंट आया, आप बोलो टैक्स दो, ठीक है एग्री टैक्स देंगे, लेकिन हमने एक टैक्स दे तो दिया, कौन से वाला, म्युनिसिपल टैक्स। तो सर ये मुझे माइनस करने देना चाहिए क्योंकि हम दो दो टैक्स थोड़ी दे सकते हैं। हमने जो आपको म्युनिसिपल टैक्स दिया इस किराए में से ही तो ही दिया था, तो हमें माइनस करने दो। तो गवर्नमेंट ने बोला अलाउड, आपको म्युनिसिपल टैक्स आप पेमेंट करो, आपको अलाउड होगा, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। वो शर्तें क्या हैं, वो शर्तें देखते हैं। बोला गया सर म्युनिसिपल टैक्स आपको अलाउड किया जाएगा। सबसे पहली बात, म्युनिसिपल टैक्स जो अलाउड होगा वो होगा हमेशा पेड बेसिस पे। पेड बेसिस, पेड बेसिस का मतलब आप पेमेंट करोगे तभी आपको मिलेगा। अभी समझ लेंगे पेड बेसिस क्या है। उससे पहले गवर्नमेंट ने बोला भैया म्युनिसिपल टैक्स हम मान गए आपकी बात, लेकिन आप ये बता दीजिए म्युनिसिपल टैक्स जो है वो पेमेंट कौन कर रहा है। आप ये बता दीजिए म्युनिसिपल टैक्स पेमेंट कौन करेगा। चलिए सवाल आता है म्युनिसिपल टैक्स पेमेंट कौन करेगा, यानी उसका पैसा कौन देगा। दो ही व्यक्ति दे सकते हैं, या तो दे सकता है ऑनर, या तो ऑनर दे सकता है या फिर किरायादार जिसे टेनेंट बोलेंगे, या तो ऑनर देगा या टेनेंट देगा।
या मैं सिंपल शब्दों में लिख देता हूं रेंटेड पर्सन, रेंटर बोल देते हैं। वैसे हालांकि टेनेंट वर्ड यूज होता है, मैं थोड़ा सिंपल लिखना चाहता हूं, रेंटर स्लैश टेनेंट भी करता हूं। तो सर यहां पे पेड की बात हुई, पेमेंट कौन कर रहा है सर, ऑनर करेगा या फिर टेनेंट? अब सबसे पहले बताओ मुझे, house property tax या house property के ऊपर टैक्स, जो रेंटल इनकम है, रेंटल इनकम किसकी मानी जाएगी, मालिक की मानी जाएगी या किराएदार की मानी जाएगी? मालिक की मानी जाएगी। तो अब पेमेंट में गवर्नमेंट ने बोला भैया कुछ मा-, मकान मालिक बड़े चालाक होते हैं, बोलते हैं कि भैया बिजली बिल तुम भरो, पानी का बिल तुम भरो, हाउस टैक्स तुम भरो, हमें बस किराया दो। ऐसा होता है। तो अगर मालिक भरता है तब तो हम अलाउड करेंगे, अगर टेनेंट या आपके रेंटर ने पेमेंट किया हो, अगर रेंटर ने पेड किया, क्या पेड किया सर? म्युनिसिपल टैक्स, तो लॉ कहता है सर आपको म्युनिसिपल टैक्स का डिडक्शन नहीं मिलेगा, not allowed, not allowed. Law कहता है not allowed, क्योंकि भैया आप तो लड़ रहे थे मुझसे इस बात को लेके कि हम तो म्युनिसिपल टैक्स भी पेड करते हैं, इसी किराए से पेड कर रहे हैं, तो भैया आप तो तुम पेड ही नहीं कर रहे, तो लड़ाई झगड़ा खत्म, आपको पैसा इसमें माइनस करने नहीं दिया जाएगा। लेकिन अगर ऑनर पेड करता है तो यहां पे कंडीशन हो सकता है सर। सर क्या कंडीशन होगा? ऑनर पेड करेगा, सिंपल सी बात है ना, पेड कर देगा। यहां पे कंडीशन हो सकता है पेमेंट जब करेगा, या तो ऑनर की बात करें, या तो ड्यू हो गया है but not paid, not paid. वो बोलता है सर दे देंगे ना, क्या दिक्कत है, अभी बाद में देंगे। तो बोल रहा दे देंगे हम, कोई दिक्कत नहीं। और, और अब मुझे आप बताइए income tax कब देना होता है? income tax कब देना होता है सर? income tax देना होता है डेट 31 जुलाई, 31 साल, 31/7 का हर बार ड्यू डेट होता है income tax. लेकिन फाइनेंशियल जो इनकम कैलकुलेट करते हो वो 31/7 का नहीं करते, 31/3 का करते हो। तो लॉ ने कहा भैया अगर आपने ड्यू किया है और आप मान लो 31/3 को आप income tax भरने जा रहे हो और आपने 30 तारीख को क्या करा, एमटी पेड कर दिया, हम तुम्हें लेने नहीं देंगे डिडक्शन। सर ऐसा क्यों, पेड तो कर दिया। बोला कि आपको जो पेमेंट करना है वो पेमेंट करना है due but not paid then not allowed, तो आपको अलाउड नहीं होगा। एक हो गया आपका पेड, तो अगर आपने पेड कर दिया तो ये भी ध्यान रखना है, अगर आपने पेड कर दिया तो ये भी ध्यान रखना है सर, क्या ध्यान रखना है आपको, पेड करना है, पेड बिफोर ड्यू डेट या ऑन, मैं थोड़ा शब्द को चेंज कर दूं, बिफोर, इधर ध्यान दीजिए, बिफोर और ऑन थर्टी फर्स्ट थ्री एंड जो भी ईयर होगा, जिस साल के लिए कंप्यूटेशन तैयार करिएगा उस साल का। समझिए क्या कहना चाहता है लॉ। लॉ कहना चाहता है कि भैया म्युनिसिपल टैक्स माइनस ऐसे नहीं आंख बंद करके करने देंगे। म्युनिसिपल टैक्स अगर रेंटर टेनेंट ने पेमेंट किया हो तो नॉट अलाउड, ऑनर ने पेड किया है तो देखेंगे, या तो ड्यू हो चुका है बट नॉट पेड तब अलाउड नहीं है, लेकिन पेड करा है तो पेड में भी आपको चेक करना है कि कब पेमेंट किया है, वो भी पेमेंट करना है इकतीस मार्च, जिस साल का कंप्यूटेशन, जिस साल का income tax 2023 का बना रहे हो 2022 को, तो उस साल के 31 मार्च तक पेमेंट, अगर 31 मार्च के बाद पेमेंट करता है तो वो अगले साल में काउंट होगा। सर अब पेमेंट, अब एक और सवाल आ जाता है, सर पेमेंट कितना करना है? अब वो पेमेंट लॉ ने कहा कि भैया पेमेंट कितना करना है, हमें तो ये मतलब है आपने पेड जितना किया होगा डिडक्शन दे देंगे। तो सर पेमेंट अगर हम करते हैं, कितना पेमेंट सर? सर अगर आप पेमेंट करंट ईयर का करोगे तो मिलेगा, करंट ईयर का अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो मिलेगा सर, मिलेगा। सर अगर आप प्रीवियस ईयर का पेमेंट करोगे तो आपका ड्यू हो गया था, पिछले साल आपके पॉकेट में पैसे नहीं थे लेकिन आपने इस साल पेमेंट कर दिया, क्या मिलेगा? ये भी मिलेगा। सर आप बार बार परेशान होते हो, सरकार को नेक्स्ट ईयर का पेड कर दिया तो नेक्स्ट ईयर का एडवांस में पेड कर दिया तो ये भी डिडक्शन मिलेगा। यानी कहने का मतलब है सर जितना अमाउंट पेड करोगे तो total amount, total amount paid का डिडक्शन मिल जाएगा। सर कितना भी पेड करो, आप एक बार में कर दो दस साल का एडवांस, सारा डिडक्शन ले सकते हो। यानी इसमें ऐसा नहीं है कि भैया इस साल का था तो भी देंगे आपको डिडक्शन, आप जितना पेमेंट करोगे, लेकिन तारीख याद होनी चाहिए इकतीस मार्च से पहले, जितना मर्जी पेमेंट करो आप इकतीस मार्च से पहले आपको सबका डिडक्शन मिल जाएगा। कहां पे मिलेगा सर? म्युनिसिपल टैक्स के अंदर जाके माइनस करने के लिए दे दिया जाएगा। तो ये सारी कहानी है, ये सारी सिचुएशन है जो कि आपको ध्यान रखना है। एक और बात, कई बार एग्जामिनर चालाकी करेगा कि म्युनिसिपल टैक्स, म्युनिसिपल टैक्स 20%, बच्चा बोलेगा सर 20% किसका? तो हमेशा याद रखिएगा ये 20% कैलकुलेट होगा एमवी के ऊपर। जब आपको बोल दिया जाए म्युनिसिपल टैक्स 20% है, 30% है, 50% है, तो ऑलवेज कैलकुलेट होगा किसके ऊपर? एमवी के ऊपर। तो फटाफट से क्विकली एक बार मैं बता दूं म्युनिसिपल टैक्स क्या है, यहां तक समझ में आ गया आपको, कोई दिक्कत है क्या? एक बार फटाफट म्युनिसिपल टैक्स एक बार देखिए फटाफट, कोई दिक्कत नहीं है तो एक सवाल ले लेते हैं फटाफट से।
कोई दिक्कत नहीं है तो बताइए, एक सवाल इसके ऊपर ले लेते हैं जिसमें सारे केसेस आ जाए, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। क्लियर? तो क्या कहा गया, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं।